नौकरी तभी मिलेगी जब आप पढ़ाई करोगे, जब आप लगन से तैयारी करोगे। तो ये तैयारी ही है जो आपका सिलेक्शन दिलवाएगी, ये तैयारी ही है जो आपके बदन में वर्दी चढ़ाएगी और ये तैयारी ही है जो RPF कांस्टेबल एसआई में सिलेक्शन करवाएगी। सब दोस्तों डिपेंड करता है आपकी मेहनत के ऊपर। मेहनत करोगे तो सिलेक्शन होगा, मेहनत नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, बदन में वर्दी नहीं चढ़ेगी। आपसे तैयारी करने वाले लाखों स्टूडेंट पड़े हुए हैं, भरे पड़े, क्योंकि हिंदुस्तान में सिर्फ फार्म भरते हैं, पढ़ाई बिल्कुल नहीं करते। और आप ही जैसे बहुत से स्टूडेंट भरे हुए हैं जो कि दिन रात पढ़ाई करके अपने बदन में वर्दी चढ़ाने को तैयार है। बोलेंगे भैया सरकारी नौकरी सेटिंग से होती है, मेहनत से नहीं। पर मैं एक चीज उन लोगों को बताना चाहता हूँ, सरकारी नौकरी मेहनत से होती है। सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। RPF कांस्टेबल एसआई की नई Vacancy का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में। इसका फॉर्म अप्लाई 15 अप्रैल 2024 से स्टार्ट है और पोस्ट की संख्या 4600 प्लस बताई जा रही है। तो बहुत सारा बच्चे डिमोटिवेट है, क्या Vacancy इंक्रीज होगी कि नहीं होगी, और मैं दोस्त कटअप बहुत ज्यादा हाई चल जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं Vacancy के बारे में। तो Vacancy कंफर्म इंक्रीज होगी और टोटल पोस्ट की संख्या देखिएगा, जितनी Vacancy है उससे बढ़ के आपके 9500 प्लस हो जाएगी और हो सकता है Vacancy इससे भी ज्यादा इंक्रीज हो, 12000 प्लस भी Vacancy हो सकती है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ आपको सारी जानकारी देने वाला हूं, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। Then दोस्तों किस जोन में आप फॉर्म अप्लाई करोगे तो आपका 60 या 70 नंबर पर नौकरी हो जाएगा, उस जोन की भी जानकारी इस वीडियो आपको मिल जाएगी। वीडियो आप शुरू से अंत तक जरूर देखना, वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है। और जो भी बच्चा RPF कांस्टेबल एसआई की तैयारी कर रहा है उस बच्चे को वीडियो शेयर जरूर कर देना, उसकी बहुत ज्यादा मदद हो जाएगी। तो मैं दोस्त RPF कांस्टेबल एसआई की Vacancy की बात करता हूं। मैं दोस्त आपके 15 अप्रैल से फॉर्म अप्लाई स्टार्ट है। तो दोस्तों इसके लिए बेस्ट बुक कौन सी रहेगी तैयारी करने के लिए, तो किरण पब्लिकेशन की ये रीजनिंग की book one of the best book रहने वाली है RPF कांस्टेबल एसआई की Vacancy के लिए। इसमें आपको 8700 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाएंगे, टीसीएस के पैटर्न पूरा पूरी इस बुक में कवर किया गया है। इसी के साथ इनकी मैथ की एक बुक आ जाती है जिसमें आपको 10000 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और टीसीएस से पूरे पैटर्न कवर किया गया है। ये दो बुक से आप तैयारी करो, मैथ और रीजनिंग पूरा आपका कवर हो जाएगा और किसी का बाप का सिलेक्शन नहीं रोक पाएगा। इसी के साथ दोस्तों आपको पता है RPF कांस्टेबल एसआई में 50 नंबर का जीके जीएस का पेपर होता है। तो उस जीके जीएस के 50 नंबर को कवर करने के लिए दोस्तों आपके सामान्य अध्ययन की बुक आ जाती है किरण पब्लिकेशन की, ये one of the best book रहने वाली, 27,000 प्लस आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाएंगे फैक्ट के साथ। इस बुक को दोस्तों आप कवर कर लो, 50 नंबर कंफर्म हो जाएगा। ये तीनों बुक से अगर दोस्तों आप तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। और ज्यादातर बिगिनर जो नए नए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये बुक की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पैटर्न पता चलेगा और रेलवे 90% क्वेश्चन रिपीट करता है। तो ये दोस्तों सबसे बड़ी बात है। तो इस सारे बुक का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से दोस्तों आप इस बुक को परचेस कर सकते हो और अपना सिलेक्शन पक्का कर सकते हो RPF कांस्टेबल एसआई की Vacancy में। Then दोस्तों आप चलते हैं अपने नोटिस की ओर। आपको तो मेरे दोस्त आज से कुछ दिन पहले आरपीएफ की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया था, ठीक है, जिसमें दोस्तों रूल रेगुलेशन नोटिस से कहा जाता है, जिसमें दोस्तों ये बताया गया था कि किस टाइप से आरपीएफ की नई वाली भर्ती को कंडक्ट किया जाएगा। और मैंने उस टाइम पे कहा था आरपीएफ की नई Vacancy आ रही है और Vacancy और इंक्रीज होकर आएगी, आप देख लेना। और मैं दोस्त वैसा ही हुआ। और ये नोटिस आप डेट देख सकते हैं, 2/1/2024 का ये नोटिस है, ठीक है। इसमें दोस्तों आरपीएफ की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया था और Vacancy की संख्या कितनी बताई गई थी आप उस टाइम पे दोस्तों देख के अचंभित हो जाओगे, बहुत सारे लोग डीमोटिवेट हो गए थे कि इतनी कम Vacancy आ रही है RPF कांस्टेबल एसआई में, हमारा कैसे सिलेक्शन होगा। उस टाइम Vacancy आप यहाँ पे देख सकते हैं, ऑफिशियल नोटिस है, ठीक है। यहाँ पे Vacancy की टोटल संख्या बताई गई थी, कांस्टेबल की जो आपकी Vacancy होगी 2000 प्लस, ठीक है। और दोस्तों आपकी जो सब इंस्पेक्टर की Vacancy होने वाली है 250 रहेगी। टोटल 2250 Vacancy पे दोस्तों आपकी बार नई वाली भर्ती आ रही है। उस टाइम पे हर किसने कहा था कि Vacancy इतनी आएगी, इससे ज्यादा Vacancy नहीं आएगी, पर मैंने आपको वीडियो बनाया कहा था Vacancy इंक्रीज होगी, आप देख लेना जब इसका नोटिस आएगा तो Vacancy आपको अप्रॉक्स 9000 प्लस या 12000 प्लस Vacancy दिखेगी। और सेम दोस्तों मैंने जैसा कहा था वैसा ही हुआ, Vacancy इंक्रीज हुई। और जब दोस्तों इसका नोटिस आया तो आप देख सकते हैं Vacancy की संख्या 4660 हो गई। और दोस्तों ये Vacancy अभी और भी इंक्रीज होगी, कैसे होगी वो बताऊंगा, ठीक है। Vacancy की संख्या दोस्तों आपकी बढ़ गई, 4660 पदों पे Vacancy का नोटिस आया और ये नोटिस ऑफिशियल नोटिस है, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आया हुआ है, तो इतनी पदों पे Vacancy आएगी। अब दोस्तों ये Vacancy इंक्रीज होगी कि नहीं होगी, देखिए दो दो बार नोटिस आया, एक बार दोस्तों आपके 2200 प्लस Vacancy थी, दूसरी बार जो Vacancy आई 4600 प्लस, जिसमें दोस्तों उसमें दोस्तों जो आपकी सब इंस्पेक्टर Vacancy थी वो कितनी थी, वो थी आपकी 250। इसमें दोस्तों आपकी सब इंस्पेक्टर Vacancy कितनी है, चार सौ बावन Vacancy है। और दोस्तों इसमें कांस्टेबल की Vacancy कितनी है, 4208 Vacancy टोटल कांस्टेबल की निकाली गई। तो इतना फर्क हुआ पहले और सेकंड नोटिस में। अब दोस्तों Vacancy क्यों इंक्रीज होगी, देखिए अभी तक ये जो नोटिस आया है, ये नोटिस में क्या है ना, जितने भी जोन में आपके रेलवे के जोन होते हैं उन जोन का अलग अलग दोस्तों वैकेंसीज होता है। और जहां भी आप सर्विस करोगे, मतलब दोस्तों देखिए आरपीएफ क्या करता है ना, जोन को ग्रुप वाइज डिवाइड करता है। तो हमारे रेलवे में कितनी जोन है, सत्रह जोन है, ठीक है। इस सत्रह जोन को दोस्तों आरपीएफ ने ग्रुप वाइज डिवाइड कर दिया है, ए बी सी डी, ये क्या ग्रुप है मैंने आपको बताया था, इसी ग्रुप वाइज यहाँ पे कटअप जाते हैं, तो इस ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया। अब इस ग्रुप में दोस्तों जो जोन है, ठीक है, जैसे कि दोस्तों आपके हो गए दिल्ली हो गया, महाराष्ट्र हो गया, जो भी जोन है, तो उस जोन में कितनी वैकेंसीज खाली है उसका डेटा जब तक रेलवे के पास नहीं आएगा, रेलवे आपकी Vacancy रिलीज नहीं करेगी और Vacancy इंक्रीज नहीं होगी। जितना डेटा अभी तक रेलवे के पास है उसी के अकॉर्डिंग रेलवे ने इतनी Vacancy रिलीज की है। लेकिन अगर हम लोग वैकेंसीज की बात करें तो दोस्तों आपके रेलवे में बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसीज खाली है। देखिए न्यूज़पेपर में भी आया हुआ था, रेलवे में टोटल जो Vacancy है आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की 9000 प्लस पदों पे दोस्तों भर्ती कराई जाएगी, ठीक है। और महिला के लिए अकेले 4500 सीट रहेगी उसमें। और ये दोस्तों रेलवे का एक ऑफिशियल नोटिस है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, नोटिस का डेट भी यहाँ पे मेंशन किया गया है चार आठ दो हजार तेईस में दोस्तों रेलवे ने खुद ऑफिशियली राज्यसभा में दोस्तों ये डेटा पेश किया था, जिसमें दोस्तों रेलवे ने ये बताया था कि जितने भी हमारे रेलवे के जोन है, सोलह जोन का दोस्तों टोटल नोटिस है, इसमें सोलह जोन का पूरा यहाँ पे डाटा दिया हुआ है। वैकेंसीज कितनी खाली है तो two lakhs forty eight thousand eight hundred ninety five total यहाँ पे वैकेंसीज खाली है रेलवे में, मतलब Vacancy की संख्या इतनी ज्यादा है। और ये सारे दोस्तों जोन है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ग्रुप ए और ग्रुप बी वाले पोस्टों की वैकेंसीज है यहाँ पे, और यहाँ पे दोस्तों आप ग्रुप सी वाले पोस्टों की वैकेंसीज है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे इतनी वैकेंसीज खाली है। अब दोस्तों इसमें क्या है, इसमें जितने भी डेटा है, ये डेटा दोस्तों आपके एएलपी हो गए, ठीक है, आपके टीटी हो गया, आरपीएफ हो गया, ये सारे दोस्तों वैकेंसीज को मिला के इतनी वैकेंसी का ग्रुप डी हो गए, इंक्लूडेड रेलवे की जितनी वैकेंसी है सबको मिला के। और इसके डेटा के अकॉर्डिंग रेलवे ने खुद कहा था कि वैकेंसी टोटल 12000 प्लस दोस्तों हमारे रेलवे में खाली है RPF कांस्टेबल एसआई की, और ये वैकेंसी रिलीज की जाएगी। लेकिन अभी तक जितने भी दोस्तों आपके जोन है उन जोन ने दोस्तों क्लियर क्लियर डाटा नहीं दिया है रेलवे को कि इतनी इतनी वैकेंसी हमारे RPF constable एसआई में खाली है। जितना डाटा अभी तक रेलवे के पास आया है उतना रेलवे ने वैकेंसी रिलीज कर दिया है। जैसे जैसे रेलवे के पास डेटा आते जाएगा रेलवे वैकेंसी को बढ़ाते जाएगा। पहले रेलवे के पास डेटा था 2250 वैकेंसी का, रेलवे ने पहला एक रूल रेगुलेशन का नोटिस जारी किया था, रेलवे ने उतना दोस्तों वैकेंसी का आपको जानकारी दे दी। सेकेंड बात दोस्तों रेलवे के पास और डेटा आया अलग अलग जोन से, तो रेलवे ने इसकी संख्या बढ़ा दी और 4660 वैकेंसी पे दोस्तों अभी रेलवे ने नोटिस जारी किया है हाल ही में। अब रेलवे के पास अगर और डेटा आता है फ्यूचर में तो दोस्तों हो सकता है वैकेंसी का जब नोटिस आए तो वैकेंसी और भी इंक्रीज होकर आपके पास रखी जाए। और वैकेंसी कितनी इंक्रीज हो सकती है, हो सकता है जब आपके पास रेलवे का ऑफिशियल नोटिस आए तो रेलवे दोस्तों जो वैकेंसी हो वो 6000 हो, बाद में जब जैसे जैसे रिक्वायरमेंट प्रोसेस आगे बढ़ते जाए तो वैकेंसी को और इंक्रीज करते करते आपके 9500 पदों पे वैकेंसी को कर दिया जाए। क्योंकि वैकेंसी क्या है, सबसे पहली बात वैकेंसी दोस्तों चार साल के बाद आ रही है और वैकेंसी में एज रिलैक्सेशन दिया गया। और आप एक चीज देखिएगा, जब जब गवर्नमेंट ने एज रिलैक्सेशन दिया है तब तब वैकेंसी को गवर्नमेंट ने इंक्रीज किया है। एसएससी जीडी के टाइम आपने देखा होगा एज रिलैक्सेशन दिया गया था, वैकेंसी को तीन बार इंक्रीज किया गया और जो वैकेंसी चौबीस हजार प्लस पदों पे निकाली गई तो वो वैकेंसी बढ़ाते बढ़ाते पचास हजार प्लस पदों पे हो गई। तो अभी दोस्तों फिलहाल में जो नोटिस आया है चार हजार छह सौ साठ पदों का, हो सकता है जब आपका दोस्तों ऑफिशियल नोटिस आए तो इस वैकेंसी को और इंक्रीज किया जाए, पांच हजार छह हजार पदों पे नोटिस आए, और अगर नहीं भी आती है तो भी आप फॉर्म अप्लाई जरूर करना, बाद में ये वैकेंसी इंक्रीज होगी और ये वैकेंसी इंक्रीज होकर देख लीजिएगा नौ हजार पांच सौ प्लस पदों पे होने वाली है। और दोस्तों अगर रेलवे ने और ज्यादा डेटा दिया तो ये बारह हजार प्लस पदों पे भी जा सकती है। लेकिन वैकेंसी के दोस्तों जब देखिएगा लास्ट टाइम तक आ जाएगा तो चार हजार छह सौ साठ पदों पे आपका सिलेक्शन नहीं होगा, वैकेंसी और इंक्रीज होगी। तो डीमोटिवेट नहीं होना है, वैकेंसी बढ़ेगी। रेलवे का आप यहाँ पे ऑफिशियल डेटा दे सकते हैं और ये सब कुछ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, आप वहां जाके दोस्तों इसको ऑफिशियली भी दोस्तों आपने जानकारी ले सकते हो। इतना दोस्तों वैकेंसीज खाली है रेलवे में, जब रेलवे का ऑफिशियल डेटा है अभी राज्यसभा में, ठीक है, चार आठ दो हजार तेईस का, तो दोस्तों एक साल में वैकेंसीज क्या सब फिलअप हो जाएगी, क्योंकि वैकेंसी तो आ ही नहीं रही, हम तो खुद इन्फॉर्मेशन देते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं तो उसके लिए परेशान है ना, वैकेंसी इंक्रीज होगी, कंफर्म होगी, पूरे पूरे चांसेस है। जैसे जैसे दोस्तों आपका जोन डेटा देते जाएगा रेलवे को, वैसे वैसे आपकी वैकेंसी इंक्रीज होते जाएगी, क्योंकि आप सबको पता है सारे जोन वाइज और ग्रुप वाइज डिवाइड किया गया है, तो सब जोन दोस्तों ग्रुप अलग अलग होता है, सेम ही होता है, तो वो भी दोस्तों एक चीज होता है वो आपके बहुत ही मैटर करती है। अब दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आपके कट ऑफ के बारे में, ये आपका कट ऑफ कितना चल रहा है। देखिए न्यूज़पेपर वगैरह में भी आप देखोगे ना, सेम जो गवर्नमेंट ने कहा था वही दोस्तों छापा गया है, और गवर्नमेंट दोस्तों कभी भी फेक बात नहीं करती, आपको पता है। गवर्नमेंट ने बोला है तो वैकेंसी आपकी कंफर्म आएगी, देख लेना वैकेंसी धीरे धीरे इंक्रीज होते हुए आएगी, एक ही बार वैकेंसी नहीं आएगी, जोन जैसे जैसे डेटा देगा वैसे वैसे वैकेंसी इंक्रीज होगी। और देन दोस्तों मैंने आपको पहले भी कहा था जोन वाइज इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि अभी क्या है ना, रेलवे क्या करिए, आरपीएफ की जो वैकेंसी होती है उसको ग्रुप में डिवाइड कर दिया सारे जोन को। तो आपके रेलवे में अभी दोस्तों पहले सोलह जोन थे, अभी शायद बढ़ के सत्रह जोन हुए हैं, तो उसमें दोस्तों सारे जोन वाइज दोस्तों डिवाइड किया गया है, ए बी सी डी। अब यहाँ पे देख सकते हैं ए ग्रुप का जो भी दोस्तों आपका होता है उसमें दोस्तों टोटल कट ऑफ कितना जाता है, तो 83 प्लस कट ऑफ जाते हैं यहाँ पे। अगर और एक चीज बता दूं, रेलवे में ना नॉर्मलाइजेशन भी बहुत डेंजर होता है। अगर आप 60 या 70 नंबर रखते हो तो 15-20 नंबर तो नॉर्मलाइजेशन में बढ़ जाते हैं अगर आपका अच्छा होगा तो। और प्रीवियस ईयर में बहुत सारे बच्चों के नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़े हैं। रेलवे बहुत खतरनाक नॉर्मलाइजेशन करता है, एसएससी रेलवे के सामने कुछ नहीं है, दूध कम पानी है, रेलवे भयंकर नॉर्मलाइजेशन करता है। तो दोस्तों ये सारे स्टेट है जहां पे दोस्तों आप कट ऑफ दोस्तों 80 अप्रोक्स चल जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आप मेरे को इतना यकीन है कि अगर आप 72 भी रख दोगे तो नॉर्मलाइजेशन में आपके 15 या दोस्तों 20 नंबर तक बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये सब नॉर्मलाइजेशन होता ही रेलवे का। आप जितना भी नंबर रखोगे रेलवे में नॉर्मलाइज करके नंबर बढ़ाता है। और दोस्तों अगर आपको सेफ जोन की बात करें तो जो आपके गुवाहाटी है, प्रीवियस ईयर में जो आपके गुवाहाटी वाली जोन है, यहाँ पे कट ऑफ सबसे कम गए हुए थे, तो इस जोन में भी आप अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों जोन की एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कि बहुत सारे बच्चों का मिथ है कि अगर हम दोस्तों उड़ीसा से बिलोंग करते हैं, हम वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं, हम दोस्तों अगर गुवाहाटी जोन में डाले, दिल्ली वाले में, अलग अलग जो जोन वाइज है, क्योंकि ग्रुप वाइज Vacancy हम डी में बी में अप्लाई कर दें तो वहां क्या हमें वहां का डोमिसाइल मांगा जाएगा? तो जी नहीं, आपका जो भी एरिया का डोमिसाइल है वही डोमिसाइल लगेगा, कोई दोस्तों नया डोमिसाइल वहां पे आपको नहीं देना है। बस आपको एक चीज है कि जैसे ग्रुप बी में दोस्तों अगर आपका सर्विस होता है या ग्रुप ई में आपका होता है तो आपको गुवाहाटी में सर्विस करना पड़ेगा, ग्रुप डी में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको दिल्ली, इलाहाबाद, जयपुर, गोरखपुर, यही दोस्तों डिवीजन में आपको बांट दिया जाएगा। यही जोन में आपको जिंदगी भर सर्विस करना है, वहीं पर रहना, वहीं पर खाना, वहीं पर पीना है, बस ये चीज होता है और कुछ भी दोस्तों एक्स्ट्रा नहीं होता है। तो अगर हम लोग सेफ जोन की बात करें तो आप ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी में फॉर्म अप्लाई करना, और हो सकता है आप ग्रुप ई में अप्लाई करना अगर बहुत ज्यादा पढ़ाई में कमजोर हो तो, लेकिन ग्रुप डी में फॉर्म मत अप्लाई करना। इस जोन के हर साल जब जब आरपीएफ कांस्टेबल एसआई का Vacancy आया इस ग्रुप में दमदार कटऑफ उठा है, मतलब ऐसा कटऑफ उठा है कि देखने वाले का दिमाग घूम जाए, बहुत भयंकर कटऑफ उठता है आपके डी वाले जोन का, जो कि दोस्तों आपका दिल्ली, इलाहाबाद, जयपुर और गोरखपुर वाला है। तो इस, इस जोन में मत अप्लाई करना, हो सकता है आप ई, ए, बी, सी में अप्लाई करो, वहां पे दोस्तों मीडियम कट ऑफ जाते हैं। और अप्रैल में फॉर्म अप्लाई स्टार्ट है, ज्यादा टाइम बचा नहीं है। अगर आज आप मेहनत नहीं करोगे तो फिर सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो अप्रैल में अगर फॉर्म अप्लाई स्टार्ट है तो मेहनत आपको अभी से करनी पड़ेगी। 2 से 3 महीने का टाइम मिलेगा आपको रेलवे आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की Vacancy की तैयारी करने का। Vacancy में बोल रहा हूँ 4000 प्लस भी आए, आपने अच्छे से रगड़ के पढ़ाई की है तो आपके एक Vacancy में सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा। और दिन दोस्तों Vacancy अगर 4000 प्लस से बढ़ के 12000 प्लस Vacancy हो जाए, हो सकता है Vacancy और बढ़ के 20000 भी हो जाए, लेकिन आपने अगर पढ़ाई नहीं किया है तो आपको एक पोस्ट में नौकरी नहीं मिलेगी। तो दोस्तों नौकरी तभी मिलेगी जब आप पढ़ाई करोगे, जब आप लगन से तैयारी करोगे। तो ये तैयारी ही है जो आपका सिलेक्शन दिलवाएगी, ये तैयारी ही है जो आपके बदन में वर्दी चढ़ाएगी, और ये तैयारी ही है जो आरपीएफ कांस्टेबल एसआई में सिलेक्शन करवाएगी। और ये एक राजा नौकरी होती है मेरे दोस्त, मैं समझ रहे हो ना। एसआई में जाओगे दरोगा वाली फील आएगी, आरपीएफ कांस्टेबल एसआई में जब स्टार लगा ऐसे खड़े होगे तो एक अलग रुतबा होता है, और कांस्टेबल में जाओगे तो एक अलग रुतबा होता है। वर्दी पहना मतलब उसका रुतबा यहाँ से यहाँ चला गया। और एज इलेक्शन मिला सबसे बड़ी बात है, 3 साल का एज इलेक्शन। इस मौके को हाथ से मत जाने दो, रगड़ के पढ़ाई करो, मेहनत करो। जब आदमी मेहनत करने को तैयार होता है तो मेरे दोस्त सिलेक्शन भी होता है, और दोस्त अगर मेहनत करने को तैयार नहीं होता है तो सिलेक्शन नहीं होता है।
सब दोस्तों डिपेंड करता है आपकी मेहनत के ऊपर। मेहनत करोगे तो सिलेक्शन होगा, मेहनत नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, वरना वर्दी नहीं चढ़ेगी। आपसे तैयारी करने वाले लाखों स्टूडेंट पड़े हुए हैं, भरे पड़े, क्योंकि हिंदुस्तान में सिर्फ फार्म भरते हैं, पढ़ाई बिल्कुल नहीं करते। और आप ही जैसे बहुत से स्टूडेंट भरे हुए हैं जो कि दिन रात पढ़ाई करके अपने बदन में वर्दी चढ़ाने को तैयार रहते हैं। तो आप, आप डिसाइड करो कि आपको किस स्टूडेंट में जाना है, जो कि दिन रात पढ़ाई करके अपने बदन पे वर्दी चढ़ाएगा, या उन स्टूडेंट में जो दिन रात नहीं पढ़ के खाली फॉर्म भरे घूमते रहेगा और कुछ नहीं होना। बोलेंगे भैया सरकारी नौकरी सेटिंग से होती है, मेहनत से नहीं। पर मैं एक चीज उन लोगों को बताना चाहता हूँ, सरकारी नौकरी मेहनत से होती है, सेटिंग से होती होगी एक दो दिन की, लेकिन 90% मेहनत से होती है। जाके देख लेना उस स्टूडेंट को जो रात रात भर लाइब्रेरी में पढ़ाई कर रहा है अपने बदन में वर्दी चढ़ाने के लिए। तो उस मेहनत को बरकरार रखना है और वर्दी मिलेगी मेरे दोस्त, बस तू मेहनत करने को तैयार रहा। जय हिंद, जय भारत। और कुछ भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट में दोस्तों कमेंट कर दो। Vacancy और इंक्रीज होगी। अगर Vacancy दोस्तों नौ चार हजार प्लस पोस्टों पे नोटिफिकेशन आता है तो बाद में Vacancy इंक्रीज होगी, आप देख लेना। और Vacancy 9500 हो सकता है, ये एक ऑफिशियल डेटा है कि 9500 Vacancy होगी और इससे भी ज्यादा Vacancy खाली हो सकती है। हो सकता है Vacancy और बाद में इंक्रीज किया जाए। 2023 के डेटा के अकॉर्डिंग 9500 प्लस Vacancy खाली है RPF constable एसआई में। और then दोस्तों अभी 2024 चल रहा है, अगर और भी ज्यादा डेटा आता है तो Vacancy और भी इंक्रीज होगी। तो बस आप मेहनत करो और अभी दोस्तों मन में ठान लो कि Vacancy चाहे कितनी भी आए, 12000 प्लस, 9000 प्लस, 4000 प्लस, आपको बस एक पोस्ट चाहिए और उसके लिए तैयारी करनी है रगड़ के और अपनी जान और जी लगा के। जय हिंद, जय भारत, बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम। बस ज्यादा इतने कहना चाहूंगा, द्वंद कहां तक पाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, राणा का तू वंशज है, फेंक जहां तक भाला जाए, दोनों तरफ लिखा हो भारत, सिक्का वहीं उछाला जाए। तो मेहनत करनी है और जब आदमी मेहनत करने को तैयार होता है तो बंदे में वर्दी भी चढ़ती है और सिलेक्शन भी होता है। लव you मेरे सारे भाई को, बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।